नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren ने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी कि आरएसएस को लेकर ऐसा बयान दिया है जिस पर सियासी घमासान तेज हो गया है। दरअसल सीएम hemant soren ने कहा कि झारखंड में कोई बांग्लादेशी घुसपैठ नहीं हुआ है। भाजपा और आरएसएस दोनों चुनावी लाभ के लिए राज्य में सांप्रदायिक सद्भावना को बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। आगे कहा कि आरएसएस के लोग चूहे की तरह राज्य के अंदर घुसकर समाज को तोड़ने का काम करेंगे, लेकिन उन सब का हमें मिलकर जवाब देना है। अपने गांव से उन्हें भगाएं यानी कि आरएसएस को भगाएं। सोरेन के इस बयान के बाद नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी ने पलटवार किया। उन्होंने कहा कि वोट बैंक की राजनीति में कितना नीचे गिरेंगे। वहीं BJP प्रवक्ता प्रतुल सहदेव ने कहा कि जिस सीएम के कार्यकाल में चील और गिद्ध की तरह लूट मचा हो, उनके मुंह से ऐसी बातें निकलेंगी। आरएसएस राष्ट्रवादी संगठन है जो देश के लिए खड़ा रहा है। झारखंड मुक्ति मोर्चा से हमें कोई सर्टिफिकेट नहीं चाहिए। ऐसे में बड़ा सवाल यह है कि BJP और आरएसएस पर इस तरह की बयानबाजी करने के बजाय hemant soren ये क्यों नहीं मान रहे हैं कि झारखंड में बांग्लादेशी घुसपैठ हुआ है। इसी पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो मौजूद हैं CapitalTV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
ये बयानबाजी करने के बजाय क्यों नहीं मान रहे कि घुसपैठ है?
देखिए, hemant soren बड़ा ही विचित्र किस्म के पर्सनैलिटी हैं। बोलना था कुछ और, बोल गए कुछ और। भाई बांग्लादेशी हैं तो तुम भगाया जाएगा। और अभी तो सिर्फ चुनाव की बात थी, प्रधानमंत्री मोदी ने सिर्फ ये कहा कि बांग्लादेशी घुस गए हैं
हम्म, और ये बहुत बड़ा मुद्दा है।
और ये बड़ा मुद्दा है। और ये मुद्दा नहीं है, हम लोग बड़े मिलजुल के रहते हैं, यही एकता एकता दिखाते दिखाते यही तो हिंदुओं को कटवाने में लगे हुए ये लोग। भीड़ निकलती है रांची के अंदर तो दुबक जाते हैं ये hemant soren, हिम्मत नहीं पड़ती है इनकी। इनको बोलते हुए शर्म भी नहीं लग रहा कि हाईकोर्ट का आदेश है, हाईकोर्ट ने कहा है कि भाई ट्राइबल पॉपुलेशन कम क्यों हो रहे हैं, या अपने आप को खुद को एक ट्राइबल लीडर कहता है, तो किसी से पूछ लिया होता कि आजादी के समय 1951 में झारखंड के अंदर 45-46% ट्राइबल्स होते थे, आज की तारीख में कितने हैं? 28%। आप ये समझिए कहां गए इतने सारे, कहां गायब हो गए भाई? और जो प्रोजेक्टेड अनुमान है कि अगला सेंसस तक आते आते ये 20% 22% रह जाएंगे, तो कहां गायब हो गए ट्राइबल? हाईकोर्ट का आदेश गलत, तमाम आंकड़े गलत, आपको वोट मिलता रहे मुसलमानों का, इसलिए जो है आप आरती उतारते रहोगे। लेकिन सिर्फ बात इतनी नहीं है, ये अपीजमेंट पॉलिटिक्स की वजह से जो हिंदुस्तान को आगे झेलना पड़ेगा वो आप इमेजिन नहीं कर सकते, वो बिल्कुल इमेजिन नहीं कर सकते। जो लोग ये भाईचारा भाईचारा कर रहे हैं वो जाकर के मुर्शिदाबाद में देखें, दिनाजपुर में देखें, मालदा में जाकर के देखें, हिंदुओं को रहना बड़ा मुश्किल हो गया है। ये हम नहीं कह रहे हैं, hemant soren खुद ही कह दिए। उन्होंने कहा यहां तो सब कुछ ठीक है, माइग्रेशन घुसपैठिया जो अगर है तो पश्चिम बंगाल में जाकर के देखो, mamatabanerjee सिर पीट रही है कि भाई तुमको अपनी बात करनी है, अपनी करो। मतलब hemant soren ने इंडी गठबंधन के एक इंपॉर्टेंट मुख्यमंत्री ने, जिसकी रिहाई के लिए सारे लोग, जब ये जेल में था तो सारे लोग धरना प्रदर्शन कर रहे थे रामलीला मैदान में, हैं, सब एक मंच पे इकट्ठा हुए थे, वो बाहर निकल के बोल रहा है कि बांग्लादेश के बांग्लादेशी घुसपैठी और रोहिंग्या कहाँ है, वो पश्चिम बंगाल में बैठा हुआ है, हमारे यहां कोई नहीं है।
मंच पर इकट्ठा हुए थे।
तो ये BJP वालों को मौका मिल गया। मतलब हम तो डूबेंगे, तुमको भी ले डूबेंगे सनम। हम तो परेशानी में है ही, और परेशानी क्यों है? परेशानी इसलिए है, अब इन लोगों को राजनीति भी समझ में नहीं आती, क्या नहीं आता, देश समझ में नहीं आता, व्यक्ति समझ में नहीं आते, मुद्दा समझ में नहीं आता। प्रधानमंत्री ने बात को सोफिस्टिकेटेड तरीके से रखा, आप लोगों ने फिर वही मुस्लिम अपीजमेंट।
गृह मंत्री कह रहे हैं कि बांग्लादेशियों को उल्टा लटका दिया जाएगा। ये संथाल परगना और पाकुड़ के अंदर वहां के बहुत ही वरिष्ठ एमपी हैं निशिकांत दुबे, जिसके ऊपर पता नहीं कितने कितने केसेस hemant soren सरकार ने कर दिया। वो कह रहे कि अगर मेरी बात झूठी है तो मैं राजनीति छोड़ दूंगा। हाईकोर्ट में क्या मामला गया, किसको ये छिपा रहे हैं? ये बांग्लादेशी रोहिंग्या जो आते हैं, भोली भाली ट्राइबल लड़कियों के साथ शादी करते हैं और उसके बाद सब कुछ हथिया लेते हैं, और बन जाते हैं मुसलमान, और मुसलमान बन जाते हैं, ट्राइबल खत्म, कन्वर्ट कर दिया।
आंकड़े भी तो उनके चौंकाने वाले।
और आपसे हाईकोर्ट ने कहा है, वक्त दिया है चार पांच सप्ताह का, कि ये बताओ रोहिंग्या और बांग्लादेशी मुसलमानों को भगाने के लिए तुम क्या एक्शन ले रहे हो, और आप पॉलिटिक्स करने के लिए आकर के आप भाषण दे रहे हो कि यहां कुछ है ही नहीं, मतलब जजमेंट गलत है।
हम्म।
और उसके बाद तो खुद तो गए, mamatabanerjee को भी ले डूबे। अब बवाल मच गया बंगाल में, वहां पे अधिकारी जी आ गए मैदान में, बोले भाई तुम्हारा ही आदमी कह रहा है कि यहां बांग्लादेश और है और है, और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना बहुत ही जरूरी है। और इसके लिए आज तो कल तो शाम तक राजनाथ सिंह ने भी कह दिया कि रोहिंग्या घुसपैठियों को भगाएंगे, बांग्लादेशियों को भगाया जाएगा। बांग्लादेश उधर से जो आप ये देखिए किस मुद्दे के ऊपर बांग्लादेश देश के गृह मंत्री के खिलाफ कंप्लेन कर रहा है, कह रहा है कि बांग्लादेशियों के बारे में इस तरह की बातें उल्टा टांगने की बात क्यों कर रहे हो? मतलब भारत की सरकार यहां इलीगल जो घुसपैठिए हैं उनको बाहर करने के लिए एक दूसरी लड़ाई लड़ रही है।
हम्म।
गृह मंत्री ये बयान इसलिए दे रहे हैं कि ताकि तुम थोड़ा सा डरो कि जो हिंदुओं के ऊपर वहां अत्याचार कर रहे हो बांग्लादेश के अंदर, और ये फरमान जारी कर दिया जमात वालों ने जो सरकार बेसिकली चला रहे हैं कि दुर्गा मूर्ति लगाना है, मूर्ति इस बार अगर दुर्गा पूजा करना है तो पांच पांच लाख टका वो पहले जमा करो, जजिया टैक्स लग रहा है, हिंदुओं के ऊपर हिंदुओं को प्रताड़ित किया जा रहा है, तो उस पर दबाव डालने के लिए गृह मंत्री कुछ कह रहे हैं और आपको वोट बैंक पॉलिटिक्स नजर आ रहा है।
हम्म।
तो आप ये समझिए कि ये किस तरह से विपक्ष, और बात हकीकत है। अब बांग्लादेश, अब mamatabanerjee की तरफ से कह दिया जाएगा कि नहीं, नहीं हमारे यहां नहीं कोई, जाकर के देखो jharkhand में मिलेगा।
तो ये जो मुस्लिम अपीजमेंट के चक्कर में आप सच को भी झुटलाना शुरू कर देते हो और उसका नाम क्या दे देते हो? मोहब्बत की दुकान। देखिए खुल गया ना हिमाचल में। भाई जो सच है, जो सही है, वो एक एक करके मुंह से तो निकलेगा ही।
जी।
कांग्रेस के ही सरकार ने वहां पे कह दिया कि नेम प्लेट लगाओ, योगी मॉडल चलेगा।
लेकिन अब हाई कमान के पेट में दर्द हो रहा है।
अब हाईकमान वो तो समझ में नहीं आया कि भाई क्या करें।
रात में ही बुला लिया गया, मीटिंग किया गया।
और भाई उनको बुला करके क्या करोगे? उन्होंने तो ट्वीट क्या लिख दिया नीचे, जय श्री राम। क्या कर लोगे, क्या कर लोगे? राहुल गांधी को यह भी समझ में नहीं आ रहा है कि वहां पर सरकार टूटने वाली है। तुम्हारे मुस्लिम अपीजमेंट के चक्कर में हिमाचल में एक परसेंट डेढ़ परसेंट के आसपास मुसलमान है। हिंदू नाराज हो जाएगा तो कई दशक तक कांग्रेस पार्टी खड़ी नहीं हो पाएगी। ऑलरेडी मूड खराब है लोगों का।
शिमला मंडी विवाद तो
हाँ, वहां पे ऑलरेडी जो है रोहिंग्या और बांग्लादेश, सब बांग्लादेशी रोहिंग्या सब पहुंच रहे हैं वहां पे। तो ये मुझे लग रहा है कि hemant soren ने एक ऐसे मुद्दे को उठाया है जो कांग्रेस पार्टी, ममता बनर्जी और ये इंडी गठबंधन उसके लिए एक मुसीबत बन जाएगा।
बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी।
धन्यवाद।
तो झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren की ओर से आरएसएस को लेकर दिए गए बयान पर सियासत तेज हो गई है। बता दें कि चाहे वो पीएम मोदी हो, अमित शाह हो या फिर असम के सीएम हिमंत बिस्वा सरमा हो, लगातार झारखंड में बांग्लादेशी घुसपैठ का मुद्दा उठा रहे हैं और चुनाव से पहले इसी बात ने सीएम hemant soren की बेचैनी को बढ़ा दिया है। सबसे बड़ा सवाल मैं आज के लेता है, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे वीडियो पर कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको हमारी खबर कैसी लगी। धन्यवाद।